हेलो स्टूडेंट्स, तो ये तुम लोग के आज के टॉपिक में, आज के सेशन में तुम लोग को हम राइट सर्कुलर cylinder पढ़ाएंगे, ठीक है। और जो ये जो चैप्टर है तुम लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राइट सर्कुलर cylinder हो गया, कोन हो गया, ये सब क्या है, मेरा एक मेंसुरेशन का पार्ट है, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझना है यहाँ पे कि तुम लोग को बाद में आगे बहुत काम आएगा, ठीक है। अच्छे देखो, हम लोग जो cylinder जो है, एक नॉर्मली जो cylinder बनाते हैं, एक पेपर, नॉर्मली जो शीट होता है ना, शीट एक पेपर, उससे बना सकते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे हम बनाए ना एक रेक्टेंगल टाइप का एक शेप है, एक शीट है, है ना। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, लेंथ बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ब्रेथ बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब इसी रेक्टेंगल का पेपर को, शीट को अगर हम लोग फोल्ड करें, मतलब ऐसे हम लोग फोल्ड करेंगे तो क्या कुछ ऐसा फिगर बन जाएगा ना। अगर तुम अगर फोल्ड करोगे अच्छे से वहाँ पे गोल करके, है ना, हम लोग ऐसे करते हैं ना फोल्ड करके, तो क्या cylinder शेप का बन जाता है ना। तो ऊपर बनेगा सर्कल और नीचे भी क्या बनेगा, सर्कल। तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो लेंथ वाला पार्ट है ना, इसको क्या बोलते हैं, लेंथ, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ब्रेथ बोलते हैं। तो ये जो लेंथ बन जाता है अपने आप लेंथ ऑफ सर्कल बन जाता है, ठीक है। और ये जो लेंथ है ये अपना आप बन जाता है तुम्हारा नीचे वाला सर्कल का लेंथ, ठीक है। और ये जो हुआ ना ब्रेथ, ये ब्रेथ अपने आप क्या बन जाएगा, वो हाइट ऑफ द cylinder. इसको अगर हम इसको इससे मिलाएंगे तो क्या बनेगा, वो हाइट ऑफ द cylinder बनेगा। बस मैं गया, बस कुछ किया नहीं, एक रेक्टेंगल टाइप का एक शीट लिया, उसको फोल्ड किया, फोल्ड करने से अपने आप cylinder बन जाता है। तो बस खाली याद रखना यहाँ पे कि जो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल होगा वो लेंथ ऑफ सर्कल होगा, जो सर्कल का जो पेरीमीटर होता है ना वो इसके इक्वल हो जाएगा। मतलब सपोज करो कोई एक सर्कल आएगा, ठीक है, इसका अगर रेडियस अगर आर रहेगा तो इसका पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, ये लेंथ ऑफ आउटर बाउंड्री। और तुम लोग क्लास नाइन में पढ़े थे ना, इसका बाउंड्री निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर, जिसको पेरीमीटर भी बोलते हैं हम लोग, और सरकमफ्रेंस, दोनों का मतलब एक ही हुआ। तो जो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल जो होगा, देखो ये अगर लेंथ है तो ये भी तो लेंथ होगा ना, है ना, ये और लेंथ, ये भी क्या होगा, लेंथ होगा मेरा। तो लेंथ हमेशा क्या बन जाएगा, पेरीमीटर ऑफ सर्कल ऊपर वाला और नीचे बन जाएगा। और ये जो ब्रेथ है ना वो क्या बन जाएगा, एक हाइट ऑफ द cylinder. तो बस समझाने के लिए हम बताया वहाँ पे कि देखो ये कैसे होगा वहाँ पे, ठीक है। अब तुम लोग को और अच्छे से बताने के लिए तुम लोग के लिए हम एक और अच्छे से हम फिगर बनाते रहे हैं, ठीक है, कि ये मेरा कोई एक cylinder है, और इसका फॉर्मूला भी तुम लोग को अच्छे से हम लिखवा दे रहे हैं, है ना। ये क्या होगा, मेरा एक cylinder होगा, ठीक है, तो सबसे पहला बात, ये ऊपर वाला पोर्शन को बोलते हैं हम लोग टॉप और नीचे वाला को बोलते हैं हम लोग बेस बोलते हैं हम लोग। ठीक है, बेस। नीचे भी क्या बन, ऊपर भी क्या बनेगा, सर्कल बनेगा, है ना, और नीचे भी क्या बनेगा मेरा, एक सर्कल बनेगा। अब एक सेंट, एक सर्कल क्या होता है, सेंटर होता है ना, जब दोनों सेंटर को हम लोग मिलाएँगे, है ना, दोनों सर्कुलर को अगर हम लोग मिलाएँगे तो इसको बोलते हैं हम लोग हाइट ऑफ the cylinder, जो तुम लोगों को पता है। अच्छा, यहाँ पे राइट सर्कुलर cylinder का मतलब, राइट का मतलब होता है राइट एंगल। जैसे यहाँ पे देखो क्या है, 90 डिग्री बना ना, तो यहाँ भी क्या बनता होगा 90 डिग्री, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, राइट सर्कुलर cylinder भी बोलते हैं हम लोग। मतलब यहाँ भी क्या बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। क्लियर इतना बात, ठीक। अच्छा, अब देखो, अब बात करते हैं इसके अंदर कितना, पहला बात इसके अंदर कितना फेस होता है, नंबर ऑफ फेस, है ना, कितना फेसेस होता है, तो इसके अंदर तीन फेस होता है। कितना होगा, थ्री फेस होगा। एक तो होगा अपर पोर्शन, है ना, एक तो होगा ये पोर्शन, मतलब ये हो गया तो पहला, ये हो गया पहला पोर्शन, और ये पूरा जो हो गया ये होगा सेकंड पोर्शन हो गया, और ये जो पूरा जो हो गया हम लोग का एक थर्ड पोर्शन। मतलब इसमें कितना फेस होगा, तीन फेस होगा, एक दो तीन। तो कभी कभी तुमसे पूछेगा कि cylinder में कितना सरफेसेस होता है, तो वो तीन होता है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ इसका एरिया वगैरह के बारे में यहाँ पे। ठीक है, अब देखो इसका पहला फॉर्मूला, ठीक है, पहला जो फॉर्मूला होगा उसको बोलते हैं हम लोग lateral surface area, lateral surface area. इसका एक और नाम होता है जिसको बोलते हैं हम लोग कर्व्ड, जो हम लोग स्फीयर में पढ़े थे, कर्व सरफेस एरिया। ठीक है, अच्छा एरिया कैसे निकल आता है इसका, देखो अगर सपोज कर लो इस शीट से हम एक cylinder बनाए हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, इस शीट का जो एरिया होगा वो एरिया ऑफ क्या होगा, cylinder होगा, है ना। अरे भाई ये जो cylinder हम बना रहे हैं ये किससे बना रहे हैं, इस शीट से बना रहे हैं ना। जो इस शीट का जो एरिया होगा वो सेम एरिया किसका होगा, ये cylinder का होगा। ठीक है, अच्छा एक बात करो तो कि एक इसका एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, एक रेक्टेंगल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ, ये तो फॉर्मूला होता है ना। एक रेक्टेंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। अब सपोज को हम इसका एरिया निकालना है तो इसका भी एरिया वही निकालेंगे हम लोग, है ना। अब देखो तो ये जो लेंथ हुआ है, लेंथ, ये लेंथ क्या बना, ये बनाना। अब इसको क्या बोलते हैं हम लोग, टू पाई आर बोलते हैं ना।
ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी, है ना। तो एल यहाँ भी क्या बन रहा है, टू पाई आर बन रहा है ना, यहाँ क्या बन रहा है, टू पाई आर, मतलब एल का वैल्यू कितना हो गया, टू पाई आर हो गया। और जो ब्रेथ होता है तो ब्रेथ क्या हो गया हम लोग का, हाइट हो गया। अब इसका एरिया निकालेंगे तो क्या होगा, एल इंटू बी, वो क्या निकले, एरिया ऑफ शीट निकलेगा ना, क्या निकलेगा, एरिया ऑफ शीट। अब इसका हमको एरिया निकालना है, है ना, तो वही शेड सिम से बना हुआ है ना, तो इसका निकाला बस फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, बस फॉर्मूला मतलब ये रहेगा वही, देखो एल इंटू बी। अब इसमें लेंथ कौन बन जाएगा, ये बन जाएगा ना, तो यहाँ पे होगा टू पाई आर इंटू, है ना, ब्रेथ, ब्रेथ क्या बना, हाइट बनाना, ब्रेथ क्या बना, हाइट, मतलब क्या होगा, एच, मतलब फॉर्मूला क्या होगा, टू पाई आर एच। तो ये बस समझाने के लिए हम तुम लोग को बताए ये ऐसा बनेगा, ठीक है। लेकिन इसमें देखो एक्चुअली में हम लोग को फॉर्मूला क्या होगा एरिया निकालने का। अब देखो हमको जो यहाँ पे जो एरिया निकालना है, ये वाला एरिया निकालना है, देखो ये एरिया, जो एरिया को हम शेड कर रहे हैं बस वो एरिया निकाल रहे हैं, बस में आ गया ये एरिया, ये एरिया हम लोग कैसे निकालेंगे हम लोग, तो इसी एरिया को बोलते हैं हम लोग लेटरल सरफेस एरिया। तो ये एरिया क्या होगा, यही होगा फॉर्मूला, क्या होगा मेरा, टू पाई आर एच होगा हम लोग का, ठीक है। तो इसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं, देखो टू पाई आर का मतलब क्या होता है, पेरीमीटर, टू पाई आर मतलब क्या होता है, पेरीमीटर। अब जो पेरीमीटर सर्कल का होगा वही पेरीमीटर क्या होगा, cylinder के बेस का या फिर टॉप का होगा, क्योंकि दोनों तरफ क्या बन रहा है, सेम टाइप का मेरा सर्कल बन रहा है। तो हम उसको ऐसा भी देखो लिख सकते हैं हम, देखो पेरीमीटर of base into height, क्या होगा, हाइट होगा, ठीक है। अब देखो पेरीमीटर ऑफ बेस मतलब यहाँ का सर्कल बन रहा है ना, या तुम बेस बोलो या फिर टॉप बोलो, बात एक ही पड़ेगा। तो पेरीमीटर ऑफ जो बेस हो गया वो कितना हो गया, टू पाई आर हो गया, क्योंकि यहाँ भी देखो सर्कल बन रहा है। इसका पेरीमीटर फॉर्मूला क्या होगा, टू पाई आर होगा, इसका हम रेडियस मानेंगे आर, तो, तो यहाँ भी क्या होगा, टू पाई आर, ये इतना का हो गया, इंटू हाइट, हाइट को क्या मान लिया हम यहाँ पे एच मान लेंगे, तो यहाँ क्या हो गया एच, तो मतलब कुल मिला के हम लिख सकते हैं two pi R H square, है ना, स्क्वायर यूनिट।
नजर आ रहा था? ठीक, बस कुछ नहीं, देखो पेरीमीटर ऑफ बेस मतलब यहाँ क्या बना, ये बनाना है ना, और इंटू हाइट मतलब ये हाइट हुआ, मतलब perimeter of base into height क्या होगा, टू पाई आर, तो इसी को बोलते हैं तो हम लोग पेरीमीटर बोलते हैं हम लोग, तो two pi R into H, मतलब पूरा फॉर्मूला क्या हो गया, टू पाई आर. तो ये फॉर्मूला कैसे ड्राइव हुआ है वो हम तुम लोगों को बताया है, तो तुम लोगों को उतना प्रोसेस नहीं याद रखना है, तुमको बस ये याद रखना है कि एक लेटरल सरफेस एरिया क्या या फिर मेरा कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, two pi R H square unit होता है। बस में गया। हाँ अच्छा, ये जो एरिया निकला है वो कौन सा, सिर्फ ये सामने वाला निकला है जो जिसको बोलते हैं कर्व सरफेस एरिया, है ना, जो कर्व सरफेस एरिया। अब जो होता है मेरा दूसरा, जिसको बोलते हैं हम लोग टोटल सरफेस एरिया, क्या बोलते हैं हम लोग, टोटल सरफेस एरिया, ठीक है। अब टोटल सरफेस एरिया का मतलब क्या हुआ, तुम खुद सोचो, टोटल मतलब सब एरिया। अब ऊपर में देखो, ऊपर में क्या बन रहा है, सर्कल, तो इस सर्कल का निकालने का फॉर्मूला क्या होता है बोलो तो, पाई आर स्क्वायर एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, है ना। अब नीचे भी क्या बन रहा है सर्कल, तो दोनों तो सेम रहेगा ना, अगर ये पाई आर स्क्वायर तो ये भी क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. तो टोटल सरफेस मतलब क्या होगा, देखो लेटरल मतलब ये area plus area of base and area of top, तो दोनों ऊपर बेस और टॉप में क्या बना, सर्कल ही बन रहा है। और सर्कल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग तो lateral surface area plus area of top and bottom, या फिर बेस बोल रहा हूँ यहाँ पे बॉटम। तो लेटरल सरफेस एरिया देखो, लेटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या निकल गया मेरा, टू पाई आर एच ना, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का फॉर्मूला क्या निकल गया हम लोग का, टू पाई आर एच। तो यहाँ पे लिखेंगे two pi R H plus area of top plus area of base, है ना, बॉटम, मतलब ऊपर में क्या बनना है पाई आर स्क्वायर, नीचे भी क्या बनेगा पाई आर स्क्वायर, मतलब दो होगा ना, तो वहां पे लिखेंगे टू पाई आर स्क्वायर. अब ये टू क्यों आया मालूम है ना, अगर एक रहता तो सिर्फ पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पे दो है ना, है ना, यहाँ पे, यहाँ पे क्या है दो है ना, तो क्या होगा दो आर लिखेंगे, मतलब क्या होगा वहाँ पे टू। अच्छा देखो यहाँ से कुछ कॉमन निकल रहा है, कॉमन, कॉमन क्या निकलेगा देखो यहाँ से two pi two pi R R common, तो यहाँ से टू पाई आर कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा एच प्लस आर, बस कॉमन ले लिया यहाँ पे। अच्छा ये एरिया निकाला ना, तो एरिया का यूनिट क्या होगा मेरा, स्क्वायर यूनिट होगा। बस में गया, ठीक। अब जो तीसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको बोलते हैं हम लोग वॉल्यूम, ठीक है, क्या बोलेंगे हम लोग, वॉल्यूम। अब हम लोग वॉल्यूम कैसे निकालेंगे हम लोग, तो देखो वॉल्यूम ऑफ cylinder, ठीक है। अच्छा देखो वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, देखो वॉल्यूम, अच्छा यहाँ पर हम बस थोड़ा सा फिगर बना दे रहे हैं बस खाली समझने के लिए। वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, ये क्या cylinder है ना, है ना, इसका रेडियस को हम क्या मान लिया, आर मान लिया, ठीक है। और इसका हाइट को क्या मान लिया हम लोग, एच मान लिया, है ना, इसका हाइट को क्या मान लिया, एच मान लिया। अगर हम वॉल्यूम का मतलब क्या होगा कि इस cylinder के अंदर हम लोग कितना पानी ऑक्यूपाई कर सकते हैं, मतलब पानी इसके अंदर हम लोग डाल सकते हैं। तो देखो अगर हम इसके अंदर हम लोग वाटर डालेंगे, पानी डालेंगे, तो क्या होगा, पहले यहाँ पे गिरना शुरू होगा ना, यहाँ पे क्या होगा, गिरना शुरू होगा, है ना, बढ़ते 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 कहाँ तक आ जाएगा, यहाँ तक आके रुक जाएगा ना। तो जहाँ तक आके रुकेगा, मतलब यहाँ से शुरू होगा यहाँ तक आके रुकेगा ना, है ना। तो देखो पहले जो पानी गिर रहा है वो कहाँ गिर रहा है बोलो तो नीचे गिर रहा है ना, मतलब कहाँ पे गिर रहा है, सर्कल पे ना। तो सर्कल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तो जब भी हम लोग इसके अंदर हम लोग पानी गिराएँगे तो सबसे पहले कहाँ गिरेगा, एरिया ऑफ बेस के नीचे। अब बेस के एरिया फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. अब पानी कहाँ तक जाएगा बोलो तो एट हाइट तक जाएगा, तो area of base into height हो गया, ठीक है। मतलब अगर देखो ना यहाँ पर हम गिराएँगे तो पानी कहाँ गिरे, एरिया ऑफ बेस के नीचे गिरेगा ना, है ना। तो एरिया ऑफ बेस क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. कहाँ तक पानी जाएगा, हाइट तक, मतलब pi r square into h हो गया हम लोग का, ठीक है। तो कोई भी थ्री डी फिगर, जैसे कोन हो गया, क्यूब एंड क्यूबॉइड हो गया, कोन हो गया, cylinder हो गया, ठीक है, ये सब ऐसा फिगर होता है कि इसका वॉल्यूम निकालने का फॉर्मूला वही होता है, है ना, area of base into height. अब एरिया ऑफ बेस में क्या बन रहा है, देखो सर्कल, है ना, इसी को हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या निकलेगा, वॉल्यूम निकलेगा। जैसे तुम लोग क्यूब एंड क्यूबॉइड में पढ़े थे ना, वॉल्यूम नया फॉर्मूला क्या होता है, L into B into H पढ़े थे ना, क्यूब निकाल, क्यूबॉइड के एरिया निकालने, सॉरी वॉल्यूम निकालने फॉर्मूला। तो क्यूबॉइड में बेस में क्या बनता है, रेक्टेंगल। अब रेक्टेंगल के एरिया निकालने फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी, और उसी को हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे मतलब इसका वॉल्यूम निकल गया, ठीक है। तो वॉल्यूम निकालने का बेसिकली जो फॉर्मूला जो होता है ये होता है हम लोग का, देखो area of base into height, बस में गया। अब देखो एरिया ऑफ बेस में क्या बन रहा है, देखो सर्कल बनाना, सर्कल का एरिया निकालना फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, मतलब इसका रेडियस का स्क्वायर। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग pi r square into h, height, height को क्या मान लिया, एच मान लिया, तो यहाँ पे क्या बन गया, पाई आर स्क्वायर एच. अच्छा यहाँ पे वॉल्यूम निकाला ना, तो वॉल्यूम का यूनिट क्या हो सकता है मेरा, क्यूब यूनिट होगा। क्या होगा? क्यूब यूनिट होगा। अब चलो अब इसको अच्छे से वहाँ पे देख लो, देखो हम क्या निकाला वहाँ पे, ये सब हुआ मेरा cylinder, ठीक है। तो अभी जो हम लोग पढ़ेंगे सिर्फ हम लोग सॉलिड cylinder पढ़ेंगे। सॉलिड cylinder, cylinder भी दो टाइप का होता है, एक होता है हम लोग सॉलिड cylinder, एक होता है हम लोग का हॉलो cylinder होता है। Hollow cylinder just like pipe, pipe क्या देखो ना तुम लोग, पाइप कैसा होता है, पाइप के अंदर भी cylinder बनता है, बाहर भी cylinder बनता है, तो वो पढ़ना है। तो फिलहाल अभी हम लोग को सिर्फ राइट सर्कुलर cylinder मतलब सॉलिड वाला फिगर पढ़ना हम लोग को, ठीक है। तो ये फिगर को अच्छे से तुम लोग उतारो वहाँ पे, फॉर्मूला के साथ उतारो वहाँ पे। अब फॉर्मूला को याद रखने का अच्छे से रखना कि टू पाई एच कैसे फॉर्मूला। अगर बात करेंगे लेटरल सरफेस एरिया या फिर कर्व सरफेस एरिया, फॉर्मूला क्या होगा, टू पाई आर एच, मतलब perimeter of base into height हो गया, ठीक है। अगर निकालेगा हम लोग टोटल सरफेस एरिया तो फॉर्मूला क्या होगा, lateral surface area plus area of top and bottom. तो लेटरल सरफेस एरिया फॉर्मूला क्या निकला मेरा, two pi R H plus है ना area of top and bottom, मतलब टॉप का एरिया प्लस बॉटम का एरिया, दोनों को क्या करेंगे हम लोग ऐड कर देंगे। तो ऐड करने से क्या आएगा, देखो ये आएगा ना टू पाई आर स्क्वायर. अब इन दोनों में से दो कुछ कॉमन निकल रहा है तो टू पाई आर कॉमन निकला तो क्या बचा, एच प्लस आर यहाँ लिख दिया, मतलब क्या गया, ये तुमको फॉर्मूला याद रखना है, बेसिकली तुमको ये फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला, ठीक है। हम्म, अब वॉल्यूम निकालना है। अब वॉल्यूम समझाने के लिए देखो हम फिगर बना देना। वॉल्यूम मतलब क्या हो गया कि उसके अंदर कैपेसिटी कि कितना हम लोग उसके अंदर लिक्विड रख सकते हैं हम, उसी को क्या बोलते हैं हम लोग, वॉल्यूम। वॉल्यूम का मतलब क्या है, सपोज को लोग कोई उसके अंदर अगर तुम लिक्विड डालोगे तो सबसे पहले कहाँ गिरेगा, ये बॉटम के नीचे। अब बॉटम में क्या बना, सर्कल बनना है, मतलब एरिया ऑफ सर्कल पे पानी गिरेगा, है ना। अब पानी कहाँ, पानी का लेवल कहाँ तक जाएगा, एट हाइट तक। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होगा, area of base into height हो गया। बात समझ गया, मतलब एरिया ऑफ बेस को उसी के हाइट से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या निकलेगा, वॉल्यूम निकल जाएगा। बात समझ गया। अब इसको अच्छे से समझो तुम लोग, अच्छे से आप लोग कॉपी करो। चलो अब इसका अगला क्वेश्चन देखो, जो क्वेश्चन करना है वो ये देखो। पहला बात हमको क्या निकालने बोला, देखो the diameter of the base of the right circular cylinder is 12 centimetre. अब देखो फिगर मारने का कोई ज़रूरत नहीं है, बस खाली समझो कि देखो डायमीटर दिया हुआ है, तो जो एक cylinder का जो डायमीटर होता है वो क्या होता है, जो नीचे जो सर्कल बनेगा उसी का डायमीटर में बात करेगा ना, बेस मतलब नीचे में बात कर रहे हैं, तो जो बेस में जो सर्कल बनेगा उसका डायमीटर कितना दिया हुआ हम लोग को, बारह दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग को डायमीटर का कोई काम नहीं है, हमको मालूम है ना जब भी डायमीटर दिया जाता है क्या करते हैं हम लोग, रेडियस निकालते हैं, ठीक है। तो हम लोग को डायमीटर दे दिया है तो हमको क्या निकालना है, रेडियस।
मतलब इसका सॉल्यूशन कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। रेडियस, रेडियस को हम लोग स्मॉल are से आते हैं ना, तो रेडियस हम लोग को डायमीटर कितना दिया हम लोग को, ट्वेल्व, तो क्या करेंगे टू से हम लोग डिवाइड करेंगे ना, तो कितना आ गया, सिक्स सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। और हम लोग को हाइट दे ही दिया है हम लोग को, हाइट को हम लोग एच से दिखाते हैं ना, हाइट कितना दिया हम लोग को, ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। क्या निकालना बोला, देखो हम लोग को लेटरल सरफेस एरिया, मतलब हम लोग को लेटरल सरफेस एरिया निकालना बोल रहा है। अब देखो एक लेटरल सरफेस एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है मालूम है ना हम लोग को, ठीक है। Lateral surface area L S area इसका शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, टू पाई आर और एच, ये होता है ना perimeter of base into height होता है हम लोग को, बस बस लगा दो फॉर्मूला, ठीक है। तो बस लेंगे हम लोग को लेटरल सरफेस एरिया है ना, फॉर्मूला क्या होगा, टू पाई आर एच। तुम लोगों को मालूम है ना पाई का वैल्यू कितना होता है, ट्वेंटी टू बाई सेवन, अब इसको भूलना मत, ठीक है। टू को टू रखा, पाई का value twenty two by seven और आर का वैल्यू कितना हो गया सिक्स और हाइट का वैल्यू कितना हो गया ट्वेंटी वन हो गया ना बचला सम्स, ठीक है। अब तुमको मालूम है ना हमेशा मैक्सिमम टाइम में ऊपर नीचे कट जाता है, देखो यहाँ पे कटा ना, है ना, सेवन वन या सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो और क्या बचा है, और तो कुछ नहीं बचा, तो क्या करेंगे इसको इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे हम लोग, तो कितना आएगा इसको मल्टीप्लाई करके फोर्टी फोर, और इसको मल्टीप्लाई करने से कितना आएगा एटीन, है ना। अच्छा एरिया निकाला, एरिया का नोट क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ठीक है। अच्छा तुम लोग इसको मल्टीप्लाई करके इसको अच्छे तुम यहाँ पे लिख लेना, जो आएगा वो तुम लोग का आंसर होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम हम लोग देखते हैं हम लोग। चलो अब यहाँ पे देखो एकदम इजी सा क्वेश्चन है। देखो तुम लोग को बोल दिया है, अच्छा ये सब जो क्वेश्चन तुम लोग को मतलब एग्जाम्पल का या कुछ कुछ अपने से क्वेश्चन हम दे रहे हैं, क्योंकि ये तुम लोग अभी एक्सरसाइज का नहीं कर पाओगे, क्योंकि एक जो एक्सरसाइज का जो सम्स होता है वो थोड़ा डिफिकल्ट टाइप का होता है, तो पहले थोड़ा बेसिक करोगे तब क्या है एक्सरसाइज का तुम लोग सम्स कर पाओगे, ठीक है। अच्छा इस सम्स में क्या बोलते हैं हम लोग को, देखो हम लोग को पेरीमीटर ऑफ cylinder दे चुका है ना, देखो पेरीमीटर ऑफ cylinder कितना दिया हम लोग को, forty four metre, forty four metre दे रखा है, है ना। और हम लोग को हाइट कितना दिया हम लोग को, फोर्टीन मीटर दिया हुआ है। और निकालने क्या बोला हम लोग को, सरफेस एरिया, कि सरफेस एरिया क्या होगा, बस में आ गया, ठीक है। अब तो सिंपल सा बात है, देखो मेरा फॉर्मूला क्या होता है, सरफेस एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच। अच्छा एक चीज़ देखो, हम इसको क्या ऐसा लिख सकते हैं हम लोग, देखो तो ऐसा लिख लो वहाँ पे देखो, पेरीमीटर ऑफ बेस है ना, कितना दिया हम लोग को, 44 मीटर, एंड हाइट कितना रखा हम लोग को, 14 मीटर, है ना। हमको निकालना है क्या बोल रहा है, सरफेस एरिया, ठीक है। तो देखो लेटरल सरफेस एरिया, देखो तुम लोग को फॉर्मूला मालूम है, फॉर्मूला क्या होता है, देखो यही होता है ना, देखो हम क्या इसको ऐसा देखो लिख सकते हैं, देखो two pi R into H, ये होता है ना, two pi R into H. अच्छा ये जो होता है, ये जो होता है इसको क्या बोलते हैं हम लोग, पेरीमीटर तो बोलते हैं ना हम लोग, तो क्या इसको हम ऐसा तो लिख सकते हैं, देखो perimeter of base into height, यही तो होगा ना, है ना। तो देखो क्या है, देखो पेरीमीटर ऑफ बेस हम लोग को दे ही दिया है, मतलब 44, मतलब हम लोग को इतना का वैल्यू हम लोग को दे दिया है। अगर हम लोग को सिर्फ रेडियस देता या फिर डायमीटर देता तो हम लोग इसका वैल्यू पुट करता, आप पाई का वैल्यू पुट करता, हाइट का वैल्यू वाला पुट करता, बट हमको क्या दे दिया है, पूरा पेरीमीटर तो ही दे दिया हम लोग को, पेरीमीटर का ही वैल्यू दे दिया। तो इसी को तो बोलते हैं हम लोग पेरीमीटर बोलते हैं हम लोग, है ना, इतना बड़ा लंबा चौड़ा चीज़ को। तो अब इस पूरा के प्लेस में क्या पुट करेंगे हम लोग, 44। अब इसे वो क्या बोलते हैं हम लोग, perimeter of base into height. अब पेरीमीटर का वैल्यू कितना दिया तुम लोग को, 44, तो यहाँ पे लिखेंगे 44 इंटू हाइट कितना दिया हम लोग को, 14 सेंटीमीटर, और एरिया मतलब सेंटीमीटर। बस बच्चे वाला सम से बस चीज़ों को समझने आया तुम लोग को। अगर रेडियस दिया रहता तो ये फॉर्मूला लिखते हैं और रेडियस के प्लेस में आर का वैल्यू पुट करते हैं। अगर हम लोग को डायमीटर दिया रहता है तो पहले हम लोग डायमीटर को रेडियस में चेंज करते हैं और यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं। बट हमको क्या दिया, हम लोग डायरेक्ट पेरीमीटर दिया हुआ है और इसी को तो बोलते हैं हम लोग पेरीमीटर। बस पेरीमीटर इसका हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे हम लोग, ठीक है। अब इसका जो भी आएगा इसको मल्टीप्लाई करके तुम यहाँ पे लिखें, क्योंकि हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे थोड़ा यहाँ पे टाइम लगेगा यहाँ पे और थोड़ा वीडियो थोड़ा लंबा बन जाएगा, इसलिए यहाँ पे तुम इसको खुद से मल्टीप्लाई कर लेना और जो भी आंसर आएगा वो तुम्हारा ये होगा। क्लियर इतना बात। अब इसी के बेसिस के ऊपर तुम लोग को अलग अलग टाइप का सम्स देंगे। चलो एक और सम देखते हैं हम लोग।